साथियों, आज जिने नियुक्ति पत्र मिला है, उनके लिए ये जीवन का एक नया सफर है. सरकार का एक एहम हिस्सा होने के नाते, विख्सीद भारत की यात्रा में आपकी सक्रिय भागिदारी रहेगी, विशेश जिम्मेवारी रहेगी. आप में से जादातर लोग सरकार के प्रतिनिती के तौर पर सीधे लोगों से जुड़ेंगे. आप में से हर कोई अपने तरीके से लोगों के जीवन को प्रभावित करेगा. आपने सुना होगा, व्यापार, कारोबार की दुनिया में कहा जाता है कि कंजुमर इस आल्वेज राइट. वैसे ही शाशन व्यवस्ता में हमारा मंत्र होना चाहिए, citizen is always right. वही भावना हमारे भीतर की सेवा, प्रभूति को और ताकत देती है. आपको यह कभी भूलना नहीं चाहिए, कि जब आप सरकार में न्यूक्त होते हैं, तो उसे government service कहा जाता है, job नहीं कहा जाता. अगर private में जाते हैं, तो कहते हैं, job करते हैं, सरकार में आते हैं, तो कहते हैं, सेवा करते हैं. अगर आप सेवा भाव को मन में रख कर, इन 140 करोड मेरे देशवासियों की सेवा करना इतना बड़ा सोभाग्य मिलेगा, जीवन में एक अउसर मिला है, और उस भाव से हम काम करेंगे, तो इसका लोगों पर सकारात्मक असर पड़ेगा, और आपको भी अपने काम में आनन्द आएगा. आपने अभी देखा कि सरकारी सेवा पाने वाले कई हमारे कर्मचारी साथी, कर्मयोगी बंधू, अनलाइन ट्रेनिंग ले रहे हैं, डिजिटल ट्रेनिंग प्रेटफॉर्म, आई गॉट कर्मयोगी से, उन्हें बंधू की तैयारी के लिए मदद मिल रही है, आफिशल ट्रेनिंग प्रोग्राइम से अलग, इस प्रेटफॉर्म पर और भी कई कोर्सिस हैं, जो आपकी व्यक्तिकत च्ष्मता बढ़ाने में, आपके व्यक्तित्व के विकास में, आपकी सोचने की गहराई में, उत्रोत्तर प्रगति होती हैं, लाब होता है, मुझे विश्वास हैं, कि सेल्फ लर्निंग ठूटेक्नलोजी, ये आज की पीड़ी को मिला हुआ आउसर है, इसो जाने मत देना, जीवन में लगातार छिक्ते रहने की ललक ही, हम सब को आगे बढ़ाती हैं, और मैं हमेशा कहता हूँ, मैं मेरे भीतर की विद्यार्थी को कभी मरने नहीं देता हूँ, आप भी कहीं पर भी पहुँचे, आप लगातार कुछ लोगोँ सिखते जाईए, जो आपती क्षमता बढ़ाएगा, जिस इंस्टिटूट से आप जुड़े हैं, उसकी क्षमता बढ़ाएगा, और इन सम का प्रयाँ से ही भारत की क्षमता बढ़ेगी.